नमस्कार दोस्तों, आपका Bhanu Swastya Kendra में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, पिछले वीडियो में मैं आपको गिलोय के बारे में बता चुका हूं कि गिलोय का कैसे प्रयोग होता है और ये कैसे बनानी है। दोस्तों, गिलोय जो है वो वास्तव में कैसे पैदा हुई और इसके और भी क्या क्या नाम हैं। गिलोय को अमृता भी कहते हैं, गुडूची कहते हैं, संशमनी भी कहते हैं। तो दोस्तों, ये जो गिलोय है वास्तव में उस समय पैदा हुई जब रावण और रामचंद्र जी का युद्ध हुआ। तो जो रावण वाले सेना के लोग थे वो सैनिक मरते थे, तो वो लकड़ी से उसका उनके वहाँ जो एरिया था उसमें संस्कार वगैरह कर देते थे। लेकिन रामचंद्र की जो सेना में बानर सैनिक थे वो मर वो भी मरे, तो उनको जलाने के लिए बानर सेना में, अब बानर सेना लकड़ियाँ कहाँ से लाए, तो उस समय रामचंद्र जी ने एक अग्नि रूपी अमृत बाण छोड़ा और उस अमृत बाण से, अग्नि रूपी अमृत बाण से जो बानर सेना का अंतिम संस्कार था वो किया। और दोस्तों, जब वो उस बाण से अमृत वर्षा हुई तो उस अमृत की बूंदें जहाँ तहाँ गिरी, कुछ पेड़ों के ऊपर, कुछ जैसे कैसे कहाँ भी गिर गई, तो उससे ये गिलोय जो है, जो अमृता है, वो पैदा हो गई। दोस्तों, वास्तव में ये अमृत है, तब इसका नाम अमृता पड़ा और गिलोय के अंदर अमृत भरा है। दोस्तों, इसका दूसरा कारण और भी है, इसको अमृता क्यों कहते हैं। दोस्तों, एक छोटा सा एक फीट भी इसका टुकड़ा कहीं आप किसी भी पेड़ के ऊपर फेंक देते हैं तो वहीं से उसकी जड़ें जो है निकलना शुरू हो जाती हैं। दोस्तों, ये कभी नहीं ख़त्म होती और इसीलिए इसको अमृता कहते हैं। दोस्तों, ये जो आयुर्वेद विज्ञान है इसमें ये सबसे ज़्यादा ताकतवर रसायन है, ताकतवर औषधि है। दोस्तों, ये ज़रूरी नहीं कि हम इसका बीमारी में ही प्रयोग करें। दोस्तों, इसको हम कोई भी व्यक्ति ऐसे भी कम से कम, मैं बोलता हूँ कि जैसे मैंने वो गोलियाँ बनाना बताई थी आपको, महीने में पाँच सात बार वो गोली ज़रूर खाएं, क्योंकि इससे हमें फ़ायदा होगा और एनर्जी बढ़ेगी। और जो हमारा आजकल के जो रोग क्षमता है वो रोगों को, रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ाती है, यानी कि हमारा जो ये इम्यून सिस्टम है उसको बढ़ाती है। दोस्तों, मैं ये बताने जा रहा हूँ कि यूरिक एसिड की वजह से जो भी शरीर में दर्दें हैं, यूरिक एसिड की वजह से जितनी भी दर्दें हैं वो ख़त्म हो जाती हैं। चाहे वो Joint pain है, घुटनों का दर्द है, एड़ियों का दर्द है, यानी कि या Nervous system है, स्नायू तंत्र जिसको बोलते हैं, या C N S system, central nervous system जिसको हम बोलते हैं, वो किसी प्रकार का दर्द जो है वो उससे ठीक हो जाता है। दोस्तों, जैसे मैंने इसको आपको बताया था कि 10 किलो गिलोय उसको पीस करके या कूट करके आपने उसमें 10 किलो पानी डालना है और इसको अच्छी तरह उबाल करके, अच्छी तरह उबालने के बाद इसको आप उतार लें। उतारने के बाद इसको जब ये ठंडा हो जाता है तो ठंडा होने के बाद इसको आप कपड़े से निथार लें और निथारने के बाद आप इस पानी को फिर काढ़ते जाएं, काढ़ते जाएं। जब ये अंत में काली रबड़ी सी बन जाएगी, जैसे हम खोया काढ़ते हैं, तो उस समय उसको उतार लें। दोस्तों, इसमें आप काली मिर्च का भी पाउडर डाल सकते हैं और इसमें आप जो आपकी अजवाइन होती है उसको भी डाल लें। इनका भी आप बारीक पाउडर करके, यानी कि आप 100 ग्राम इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल लें और 100 ग्राम ही आप इसमें जो अजवाइन होता है उसका पाउडर करके उसमें डाल लें और डालने के बाद उसकी आप गोलियां बना लें। दोस्तों, एक विशेष बात होती है इसमें कि अगर जैसे आपने उसको काट करके किसी पात्र में रख दिया तो जैसे आप 5-7 दिन रखे रखते हैं उसको, तो उसके ऊपर उल्ली आ जाती है कई बार या फफूंद आ जाती है। तो दोस्तों, ऐसी हालत में आप उसको ये ना समझें कि ख़राब हो गई है, तो उस स्थिति में आप उसको धूप में सुखाएं और जब वो सूख जाए तो उसको आप पाउडर भी बना सकते हैं। लेकिन बनाने के बाद जब ये आपकी रबड़ी तैयार हो जाती है दोस्तों, आप दूसरे दिन से ही उसको धूप में सुखाना शुरू कर दें ताकि ये पूरी तरह सूख जाए, ताकि इसके ऊपर उल्ली ना आए। दोस्तों, ये ऐसी औषधि है कि आप बहुत सारी जो हम अपनी शरीर में ऐसे कारण नहीं जान पाते कि हमें बीमारी कैसे लगी, क्यों लगी, हमने क्या खाया जिससे हमें हम घबरा जाते हैं। तो दोस्तों, जब आपका इम्यून सिस्टम ही इतना हाई हो जाएगा, आपको छोटी मोटी बीमारी तो लगेगी नहीं। और हमारा वैसे भी जो आजकल का जो खान पान है उससे हमारा, या दवाइयाँ हैं उससे हमारा इम्यून सिस्टम जो है वो काफ़ी कमज़ोर हो गया है। तो दोस्तों इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, तभी मैंने आपको आज दोबारा इसका जो पैदा होने का रहस्य बताया कि वास्तव में चीज़ क्या है। तो दोस्तों आगे से आगे जितना इस वीडियो को शेयर करेंगे आपका भी इसमें भला है और लोगों का भी भला है। और दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो हमारा ये वीडियो आगे ज़रूर फिर दोबारा शेयर करें। और हमारा चैनल अभी अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों इसको आगे ज़रूर सब्सक्राइब कर, सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।